Hello friends, welcome to all of you. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है जीवन एजुकेशन के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और हम डिस्कस कर रहे थे BPCCHN के रिगार्डेड, BPCCHN के रिगार्डेड हम लास्टली डिस्कस कर रहे थे, यानी CHO bridge course के रिगार्डेड हम बात कर रहे थे और स्पेशल सेशन के बारे में डिस्कस कर रहे थे। Session wise daily up to date आपको क्लासेस अवेलेबल की जा रही हैं BPCCHN के रिगार्डेड। और इसके अंदर हमने फर्स्ट बुक स्टार्ट की थी। फर्स्ट बुक के अंदर हमने फर्स्ट ब्लॉक स्टार्ट किया था। फर्स्ट ब्लॉक के अंदर अपने फर्स्ट यूनिट है जो कि फिनिश कर लिए हैं, ऑल ओवर कंप्लीट हो गई है। और सेकंड यूनिट हम डिस्कस कर रहे थे। सेकंड यूनिट के अंदर हम जो हेल्थ स्ट्रक्चर है, हेल्थ केयर सेटिंग्स होती हैं, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ होती हैं, उनके बारे में डिस्कस कर रहे थे। और उसके अंदर हमने दो सेशन अभी तक ले लिए हैं, जिसके अंदर हमने प्राइमरी लेवल के बारे में डिस्कस किया है, यानी हेल्थ का जो स्ट्रक्चर होता है एनआरएचएम के अंदर, एनआरएचएम के अंडर जो हेल्थ स्ट्रक्चर होता है उसके अंदर हमने प्राइमरी लेवल के अंदर सबसे फर्स्ट वन बात की थी सब सेंटर की, उसके बाद की है PHC की, जो कि लास्टली आपने देख लिए होंगे सेशन। अब आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं सेकेंडरी लेवल की। सेकेंडरी लेवल के अंदर हम डिस्कस करेंगे आज के सेशन के अंदर CHC के, community health centre की अपन बात करेंगे। community health centre क्या होता है, community health centre क्या होता है, community health centre के अंदर कितना स्टाफिंग पैटर्न होता है, community health centre के लिए स्पॉन्सरशिप कौन होता है, यानी उसको इस्टेब्लिशमेंट और मेंटेनेंस काम करने का कौन करवाता है। उसके अलावा इसके अंदर एलिजिबिलिटी या फिर इस्टेब्लिशिंग जो क्राइटेरिया है वो क्या है, कितने कितनी पॉपुलेशन पर ये इस्टेब्लिश की जाती हैं, और एक CHC के अंदर कितने PHCs होते हैं और कितने सब सेंटर्स होते हैं, कितने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर होते हैं, वो अपन इस लेक्चर के अंदर बात करेंगे और इस सेशन के अंदर कंप्लीटली जानकारी लेंगे। और उम्मीद है लास्टली जो सेशन अभी तक हमने डिस्कस किए हैं वो सब आपने देखे होंगे और आपको समझ आए होंगे। इसी उम्मीद के साथ आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियो को, इन क्लासेस को, इन सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच सके, ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट इनको पढ़ सके ताकि उनको भी इनका बेनिफिट हो सके। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट कर देते हैं। फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। साथ ही टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपको इनके रिगार्डेड जो भी पीडीएफ नोट्स वगैरह होते हैं वो अवेलेबल करवाए जाते हैं। तो आज के सेशन को मैं स्टार्ट कर रहा हूं और आज का सेशन हम डिस्कस करने वाले हैं CHC के रिगार्डेड, यानी delivery of health services at community health centre. Lastly देखे होंगे आपने दो सेशन हमने डिस्कस किए, जिसके अंदर फर्स्ट सेशन के अंदर हमने डिस्कस किया था सब सेंटर के रिगार्डेड, यानी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर जो कि अपग्रेडिंग का काम चल रहा है, ठीक है। उसके अंदर बताया गया था कि कितने अब सब सेंटर है उनको अपग्रेड किया जा रहा है।
और टोटल इंडिया के अंदर कितने सब सेंटर हैं। उसके बाद PHC के बारे में अपन ने बात की थी। PHC के रिगार्डेड हमने काफ़ी कुछ पढ़ा था। PHC के रिगार्डेड PHC कहाँ पर होती हैं, कितनी पॉपुलेशन होती हैं, कितनी पॉपुलेशन पर PHC होती हैं और एक PHC के अंडर कितने सब सेंटर होते हैं, कितने बेडेड यहाँ पर फैसिलिटीज़ होती हैं, क्या क्या फैसिलिटीज़ यहाँ पर होती हैं और क्या क्या सर्विसेज एक PHC के अंडर होती हैं, एक PHC सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। सारी जानकारी हमने देख ली थी, उसका स्टाफिंग पैटर्न भी हमने देख लिया था। उसके बाद आज हम community health center के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं, तो स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे फर्स्ट वन हम इसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे कि एक community health center क्या होता है, community health center के अंदर क्या क्या फैसिलिटीज़ होती हैं और इसको कंट्रोल कौन करता है, इसका मेंटेनेंस का काम कौन करता है। Then हम इसके रिगार्डेड आगे फर्दर इस क्लास को आगे पढ़ेंगे। तो सबसे फर्स्ट वन हम इसके इंट्रोडक्शन की बात कर लेते हैं। एक community health center यानी CHC क्या होता है और कहाँ पर होता है, किस तरीके से होता है। सबसे फर्स्ट वन, फर्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है, फर्स्ट पॉइंट इसमें याद रखना है और ये मान के चले काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, काफ़ी बार कंपेटिटिव एग्जाम्स में भी ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो सीधा सा और सिंपल सा यही पॉइंट आपको याद रखना है कि जो community health center है उसको फर्स्ट रेफरल यूनिट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? फर्स्ट रेफरल यूनिट बोला जाता है। फर्स्ट रेफरल यूनिट बोला जाता है किसको? एक community health center को, यानी CHC को फर्स्ट रेफरल यूनिट माना जाता है। क्वेश्चन, ये क्वेश्चन प्रैक्टिकल के अंदर भी आपसे पूछा जा सकता है। वावा वाइवा में काफी बार आपसे ये क्वेश्चन पूछा हुआ होगा। जब आपका कम्युनिटी एग्जाम हुआ होगा, कम्युनिटी प्रैक्टिकल हुआ होगा, एट द टाइम जब आप नर्सिंग कर रहे होंगे तब आपसे क्वेश्चन किया होगा एग्जामिनर में, जो एक्सटर्नल प्रैक्टिकल होते हैं, एक्सटर्नल प्रैक्टिकल लेने आते हैं एग्जामिनर, उन्होंने पूछा होगा कि फर्स्ट रेफरल यूनिट क्या होती है। तो आ, कोशिश है कि आपको बता दिया गया होगा वहीं पर, वहीं से आपको ये पता होगा। अगर नहीं है फ्रेंड्स तो as a community health officer आप हो तो आपको ये पॉइंट तो याद रखना ही होगा, ठीक है। जो अभी तक हमने पढ़े हैं हेल्थ फैसिलिटीज़, वो सारी बातें, सारे पॉइंट और सारे जो टॉपिक्स आपको याद होने चाहिए, क्योंकि ये आपके बेनिफिट के लिए है। यही नहीं है कि आपने एग्जाम दिया और बस काम हो गया इनका, नहीं। आपको जब तक आप सर्विस पे रहेंगे, जब तक आप सीएचओ पोस्ट पर रहेंगे, सब जब तक आप मेडिकल फील्ड से जुड़े हैं, जब तक आप रिटायर नहीं होते तब तक ये आपको काम आने वाली हैं। तो आपको इनको भूलना नहीं है और अच्छी तरीके से याद रखना है। तो फर्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया सबसे सॉरी CHC के रिगार्डेड यानी community health center के रिगार्डेड, और इसके रिगार्डेड क्या डिस्कस किया कि community health center को फर्स्ट रेफरल यूनिट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? फर्स्ट रेफरल यूनिट बोला जाता है, जो कि आप सामने देख पा रहे होंगे। I think point बिल्कुल आपको याद रह गया होगा। आगे देखते हैं कि कितने बेडेड ये फैसिलिटीज होती है। तो एक सब सेंटर के अंदर हमने देखा था कितने बेडेड होने चाहिए, कम से कम उसमें हमने देखा था कि दो से तीन बेड होते हैं। उसके बाद PHC के अंदर हमने देखा था कि चार से छः तक बेड होते हैं, यानी छः बेड बेडेड ये हॉस्पिटल होता है। CHC की अपन बात करें, community health center की अपन बात करें तो इसके अंदर तीस बेडेड होते हैं, थर्टी बेडेड हॉस्पिटल ये होता है। कितना होता है? थर्टी बेडेड। कितने बेड होते हैं? तीस बेड की फैसिलिटी यहाँ पर होती है। उसके अलावा ही यहाँ पर एक्सरे डिपार्टमेंट भी होता है। यहाँ पर क्या होता है? एक्सरे डिपार्टमेंट भी होता है। यानी जो अभी तक हमने पढ़ा sub centre, PHC, health and wellness centre, उन सब की फैसिलिटी ये प्रोवाइड करेगा। उन सब में जो फैसिलिटी नहीं होती है वो CHC पर होगी, उन सब में जो फैसिलिटी नहीं होगी वो CHC पर होगी। यानी ये मान के चलिए सबसे स्टैंडर्ड जो सेंटर है वो यही है, सबसे स्टैंडर्ड जो सेंटर है वो यही है अभी तक हमने जो पढ़े हैं उनमें से, ठीक है। तो यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली सभी फैसिलिटीज़ होती हैं, कुछ फैसिलिटीज़ नहीं हो पाती हैं, कुछ फैसिलिटीज़ जो कि फिर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के अंदर या मेडिकल कॉलेजेस के अंदर होती हैं। I think clear हो रहा होगा आपके माइंड में, जो भी डाउट है आप कमेंट कर सकते हैं, आपको डाउटफुल नहीं रहना है, क्योंकि डाउट रहेगा तो फिर आपको कंफ्यूजन रहेगा, तो डाउट नहीं रखना है। तो CHC के बाद अपन कर रहे थे, CHC के अंदर कितने बेड होते हैं, थर्टी यानी तीस बेड होते हैं, और यहाँ पर एक्सरे डिपार्टमेंट भी होता है, ओटी फैसिलिटीज़ भी होती है, लेबर रूम भी होता है, और लेबोरेटरी फैसिलिटीज़ जो मोस्ट ऑफ दी जो लेबोरेटरीज टेस्ट वगैरह करवाए जाते हैं उनकी फैसिलिटीज़ भी यहाँ पर अवेलेबल होती है। कहाँ पर? एक CHC के अंदर है। किसके अंदर? एक CHC community health centre के अंदर, ठीक है। I think यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है और क्या-क्या फैसिलिटीज़ यहाँ पर प्रोवाइड की जा सकती है और क्या-क्या फैसिलिटीज़ एक CHC के अंडर होती है। तो देखिए, this centre provide basic speciality service, basic speciality, specialities जो सर्विसेज होती है like general medicine, like general medicine services यहाँ पर होती हैं, पीडियाट्रिक और सर्जरी पीडियाट्रिक सर्विसेज होती हैं, सर्जिकल सर्विसेज होती हैं, और उसके अलावा ऑब्स्टेट्रिकल जो गायनेकोलॉजिकल और ऑब्स्टेट्रिक जो सर्विसेज होती है वो कहाँ पर अवेलेबल होती हैं, CHC के अंदर होती है। यानी एक CHC ये फैसिलिटी भी प्रोवाइड करती है कि जो बेसिक स्पेशलिटी स्पेशलिटी होती है वो भी प्रोवाइड करती है। उनके अंदर सबसे मोस्ट ऑफ दी अपन देखिए तो general medicine, paediatrics, surgery, obstetric और गायनेकोलॉजी ये सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है एक community health center, ठीक है। आगे देखिए तो CHC का जो रेगुलेशन होता है, CHC को जो रेगुलेट करता है वो करता है स्टेट गवर्नमेंट। अब अभी तक हमने जो दोनों तीनों सेंटर्स पढ़े थे community health center के पहले हमने पढ़ा है सब सेंटर, उसके पहले पढ़ा है PHC यानी primary health centre. Sub centre को कंट्रोल टोटली हंड्रेड परसेंट जो कंट्रोल कर रहा था कौन कर रहा था, सेंट्रल गवर्नमेंट कर रहा था। कौन कर रहा था? सेंट्रल गवर्नमेंट। टोटली हंड्रेड परसेंट जो कंट्रोल था सेंट्रल गवर्नमेंट कर रहा था। किसको? सब सेंटर को। यानी एक सब सेंटर को कंट्रोल करने के लिए हंड्रेड परसेंट स्पॉन्सरशिप देता है सेंट्रल गवर्नमेंट। एक PHC को कंट्रोल करने के लिए या PHC को रेगुलेट करने के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल या स्पॉन्सरशिप होता है, तो स्टेट गवर्नमेंट। हमने पढ़ा था कल की क्लास में, नहीं देखा हो तो जरूर देखें फ्रेंड, क्योंकि पूरा डिटेल से आपको इनके बारे में जानना होगा। उसके बाद आज हम पढ़ रहे हैं CHC, और CHC को भी रेगुलेट करता है स्टेट गवर्नमेंट। यानी कह सकते हैं PHC और CHC दोनों को ही रेगुलेट करता है, दोनों को ही कंट्रोल करता है, दोनों को ही मेंटेनेंस करता है स्टेट गवर्नमेंट, और सब सेंटर को मेंटेनेंस करता है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। I think यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। आगे चलते हैं आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट अपन डिस्कस करते हैं और आई थिंक ये पॉइंट आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा क्योंकि जस्ट इसके पहले जो पॉइंट अपन ने डिस्कस किया है वो और ये पॉइंट बिल्कुल एज इट इज़ सेम है। कैसे है देखिए, CHC सुपरवाइज या एस्टैब्लिश अपन यहाँ कह सकते हैं, PHC को सुपरवाइज या एस्टैब्लिशिंग कह सकते हैं ना, एस्टैब्लिशिंग या एस्टैब्लिश और maintenance by the government. Government कौन सी? स्टेट गवर्नमेंट, यानी स्टेट गवर्नमेंट है, रेगुलेट करती है, कंट्रोल करती है, एस्टैब्लिश करती है, सुपरवाइज करती है और मेंटेनेंस का काम करती है। कौन एस्टैब्लिश कौन करती है, रेगुलेट कौन करती है, सारा कुछ जो काम करती हैं वो कौन करती हैं? State government. PHC का भी कौन करती थी? PHC का भी कौन करती थी? स्टेट गवर्नमेंट ही करती थी सर। PHC का भी स्टेट गवर्नमेंट ही करती थी और CHC का भी कौन करती है? स्टेट गवर्नमेंट ही करती है। केवल सब सेंटर का सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, केवल सब सेंटर का कौन करती है? सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। यहाँ तक आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। अब स्टेट गवर्नमेंट भी किसके अंडर करती है? Under the minimum basic need programme और बेसिक मेडिकल सर्विसेज, ठीक है, किसके अंडर करती है? मिनिमम बेसिक नीड प्रोग्राम के अंडर करती हैं। और आई थिंक आप सबको याद होगा कि PHC का और CHC का दोनों का जो रेगुलेशन है, मेंटेनेंस है, सुपरवाइज्ड है, वो सेम है, क्योंकि PHC को भी under the minimum basic need programme के अंडर ही रेगुलेशन होता है और स्टेट गवर्नमेंट ही करती है, और वहीं पर CHC के भी सेम है, CHC में भी स्टेट गवर्नमेंट रेगुलेट करती है और under minimum basic need programme के अंडर ही रेगुलेट होता है। आई थिंक क्लियर हो गया होगा। तो ये वाला पॉइंट है PHC और CHC दोनों में कॉमन है। आगे बात करते हैं अपन, आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट आपके सामने है community health centre forming the upper most tier, ठीक है, upper most tier are establishing and maintenance by the state government under the minimum need programme और बेसिक मेडिकल सर्विसेज प्रोग्राम, यानी स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू एस्टैब्लिश की जाने वाली, रेगुलेट की जाने वाली और सुपरवाइज की जाने वाली अपर मोस्ट टायर के नाम से जाना जाता है। अपर मोस्ट टायर है एक CHC, यानी एक CHC को अपर मोस्ट टायर के नाम से जाना जाता है या अपर मोस्ट टायर कह सकते हैं एक community health centre को। किसके अंडर? एक स्टेट गवर्नमेंट के अंडर, यानी state government under the minimum need control programme, sorry under the minimum need programme या बेसिक मेडिकल सर्विसेज प्रोग्राम के अंडर अपर मोस्ट टायर के रूप में मानी जाती है एक CHC, community health centre upper most tier के रूप में मानी जाती है। स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं अपन यहाँ पर, स्टेट गवर्नमेंट की, तो अपर मोस्ट टायर है ये, क्या है? अपर मोस्ट टायर है एक CHC, ठीक है, अपर मोस्ट टायर है एक CHC. आई थिंक क्लियर हो गया होगा, आई थिंक क्लियर हो गया होगा।
आगे बात करें तो यूजुअली इसके अंदर बेड स्ट्रेंथ मैंने पहले ही बता दी, 30 बेड होते हैं, 30 बेडेड ये हॉस्पिटल होता है। कितना होता है? 30 बेडेड इसके अंदर क्या होती हैं, फैसिलिटीज़ होती हैं। आई थिंक यहाँ तक आपको याद हुआ होगा और समझ में आया होगा। आगे बात करते हैं, दो पॉइंट और हैं जो कि इंट्रोडक्शन में अपन पढ़ेंगे, फिर आगे इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट वन पॉइंट आप देखिए, currently number of CSC, currently number of CSC in India, India के अंदर करंटली जो नंबर ऑफ सीएससी है वो है 5335, 5335 यानी 5335, 5335 सीएससी हैं करंटली इंडिया के अंदर। यानी ऑल ओवर इंडिया की अपन बात करें तो 5335 सीएससी हैं इंडिया के अंदर। और ये डाटा मैं अंडर किसके अंडर दे रहा हूँ, इकतीस मार्च, 31 मार्च 2019, ठीक है, 31 मार्च 2019 के अकॉर्डिंग ये डाटा आपको बता रहा हूँ। बाकी ये डाटा थोड़ा बहुत चेंजेज हो सकता है क्योंकि टाइमिंग के अकॉर्डिंग कुछ सब सेंटर्स और बिल्डअप किए जा रहे हैं, तो थोड़ा बहुत अल्टरेशन अलग-अलग बुक में देखेंगे तो अलग-अलग बुक में भी अलग-अलग डाटा आपको अवेलेबल होगा। कहीं में 2018 के अकॉर्डिंग है, कहीं में 2019 के अकॉर्डिंग है, तो थोड़ा बहुत इनमें अल्टरेशन चल सकता है, अल्टरेशन हो सकता है, लेकिन आपको कंफ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि ये एक्यूरेट डाटा रहते नहीं है, चेंजेज होते रहते हैं, ठीक है। अभी मैंने जो डाटा आपको दिया है ये 2019 के अकॉर्डिंग दिया है, ठीक है। तो इंडिया के अंदर टोटल नंबर ऑफ सीएससी थी 5335, कितनी? 5335, 5335, ठीक है। तो इतने community health center थे। उसके अलावा अपन आगे बात करें, ये पॉइंट आपको याद रखने की बात है कि एक सीएचसी, एक सीएचसी के अंडर होती हैं 4 पीएचसी, एक सीएचसी के अंडर होती हैं 4 पीएचसी और 24 सब सेंटर। दोनों पॉइंट आपको याद रखना है कि one CHC act as a referral centre for the 4 PHC और 24 सब सेंटर, यानी एक सीएचसी किसके लिए रेफरल यूनिट होती है, किसके लिए, किसके लिए रेफरल सेंटर होती है, फॉर दी 4 पीएचसी, 4 पीएचसी के लिए और 24, 24 सब सेंटर के लिए। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, आपको प्रैक्टिकल के अंदर, वाइवा के अंदर पूछा जा सकता है, पूछ भी सकते हैं, आपको अपने माइंड में फिट कर लेना है ये बात, ठीक है। तो याद रखना है एक सीएचसी, एक सीएचसी के अंदर कितनी पीएचसी होती है, 4 पीएचसी होती है सर। सब सेंटर कितने होते हैं, ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर सब सेंटर्स होते हैं सर, 24 सब सेंटर होते हैं एक सीएचसी के अंदर, यानी एक community health center के अंदर 4 तो पीएचसी होती हैं और 24 सब सेंटर होते हैं। आई थिंक यहाँ तक आपको ऑल ओवर क्लियरली समझ में आ गया होगा, आई थिंक क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी तक हमने डिस्कस किया है community health centre के रिगार्ड है और community health center का थोड़ा इंट्रोडक्शन हमने लिया है कि नॉर्मली अपन कह सकते हैं कि community health center क्या है, फर्स्ट रेफरल यूनिट है। उसके बाद यहाँ पर जो बेडेड बेडों की जो नंबरिंग होती है, बेड कितने होते हैं, कितना बेडेड हॉस्पिटल होता है, तो थर्टी बेडेड यानी तीस बेड का ये हॉस्पिटल होता है। इसके अंदर फैसिलिटीज़ क्या क्या प्रोवाइड करते हैं सर, इसके अंदर अभी तक हमने जो पढ़े हैं सब सेंटर या PHC, उनके अंदर जो फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं उससे भी स्पेशल फैसिलिटीज़ यहाँ पर होती है, यानी जो भी बेसिक स्पेशलिटीज़ होती है वो यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है। लाइक यहाँ पर एक्स्ट्रा डिपार्टमेंट होता है, यहाँ पर ओटी होती है, यहाँ पर लेबर रूम होता है, यहाँ पर लेबोरेटरी फैसिलिटीज़ होती है, यहाँ पर जनरल मेडिसिन डिपार्टमेंट होता है, यहाँ पर पीडियाट्रिक का अलग डिपार्टमेंट होता है, यहाँ पर सर्जरी डिपार्टमेंट होता है, यहाँ पर ऑब्स्टेट्रिकल और गायनेकोलॉजिकल के लिए अंदर अलग से डिपार्टमेंट होता है। तो ये सारी सर्विसेज इसमें एक्स्ट्राली आपको पढ़नी है। उसके अलावा CHC का कंट्रोल और रेगुलेशन कौन करता है, तो सर स्टेट गवर्नमेंट करती है और एमएनपी के अंडर करती है। एमएनपी क्या sir, minimum basic need programme, ठीक है। उसके अलावा मिनिमम बेसिक नीड प्रोग्राम, उसके अलावा बेसिक मेडिकल सर्विसेज प्रोग्राम के अंडर ये करती है। और स्टेट गवर्नमेंट की, स्टेट गवर्नमेंट की अपर मोस्ट टायर के नाम से इसको जाना जाता है, स्टेट गवर्नमेंट के अपर मोस्ट टायर के नाम से जाना जाता है, जो कि under the minimum need programme के अंडर चलाई हुई है, ठीक है, याद रखें। आगे बात करें अपने करंटली इसके अंदर जो नंबरिंग कितनी है इंडिया के अंदर, तो 5335 है और एक CHC चार PHC के लिए रेफरल यूनिट होती है और चौबीस सब सेंटर के लिए रेफरल यूनिट होती है, रेफरल सेंटर होता है। I think अब क्लियर हो गया होगा। अब अपन आगे बात करते हैं इसके लिए स्टास जो एस्टाब्लिशिंग क्राइटेरिया है, यानी कितनी PHC, एक PHC और एक CHC और एक सब सेंटर, सबके लिए अलग अलग अपन ने पढ़ा है कि एक PHC सॉरी एक सब सेंटर कहाँ पर होता है, कितनी पॉपुलेशन में होता है। I think आप सबको याद होगा क्योंकि आपने सारी क्लासेस पहले की पुरानी देख ली है, जो प्रीवियसली क्लासेस है वो आपने देख ली है, तो आपको सबका एस्टैब्लिशिंग क्राइटेरिया याद है और याद भी होना चाहिए, ठीक है। तो एक सब सेंटर की अपन ने देखी, फिर PHC की हमने देखी, अब CHC यानी community health center की हम देख रहे हैं एक एस्टैब्लिशिंग क्राइटेरिया कि कितनी पॉपुलेशन पर कितनी पॉपुलेशन पर एक community health center होता है। तो सबसे फर्स्ट वन अपन देखें यहाँ पर, सबसे फर्स्ट वन हम देखें यहाँ पर, तो हिली एरिया या ट्राइबल एरिया या फिर आदिवासी एरिया के अंदर अपन देखें तो 80,000 पॉपुलेशन पर एक CHC होना चाहिए। कितना CHC? एक CHC। एक CHC कहाँ पर होना चाहिए? 80,000 पॉपुलेशन पर। और प्लेन एरिया की अपन बात करें तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, एक लाख बीस हज़ार पॉपुलेशन पर होना चाहिए। यानी रेंज में अपन कह सकते हैं कि अस्सी हज़ार से लेकर एक लाख बीस हज़ार तक, एक लाख बीस हज़ार पॉपुलेशन पर एक CHC होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए? एक CHC होनी चाहिए। अस्सी हज़ार पॉपुलेशन सर किसके लिए मिनिमम है?
जो कि हिली एरिया, ट्राइबल एरिया या आदिवासी एरिया के लिए है। और एक लाख बीस हज़ार सर किसके लिए? सर प्लेन एरिया के लिए है। तो अपन कह सकते हैं कि CHC यानी community health center अस्सी हज़ार से लेकर एक लाख बीस हज़ार तक की पॉपुलेशन तक क्या किया जाता है? इस्टाब्लिश किया जाता है, बनाया जाता है, स्थापित किया जाता है। I think ये आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि कितनी पॉपुलेशन कहाँ पर होनी चाहिए जब एक CHC होगी और कितनी पॉपुलेशन कहाँ पर होनी चाहिए जब एक CHC होगी। तो हिली एरिया और ट्राइबल एरिया के अंदर तो कम से कम अस्सी हज़ार पॉपुलेशन होनी चाहिए, तब जाकर वहाँ पर एक CHC होगी। और प्लेन एरिया है तो फिर वहाँ पर एक लाख बीस हज़ार पॉपुलेशन होनी चाहिए, तब जाकर वहाँ पर क्या होगी, एक CHC होगी, एक community health center होगा। I think यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। I think यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि कितनी पॉपुलेशन पर एक CHC होनी चाहिए। समझ में आ गया? बिल्कुल समझ में आ गया होगा, क्योंकि आपको अभी तक जितने भी इस्टेब्लिशिंग क्राइटेरिया आपको बताए PHC के अंदर, सब सेंटर के अंदर, वो आप सबको याद है, आप सबको समझ आ गया और आप सबको भी याद रखना है क्योंकि आपको काफ़ी हेल्पफुल है आपके एग्जाम के रिगार्डेड। ठीक है, कितना कितना हेल्पफुल है याद रखें, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं अस्सी हज़ार और एक लाख बीस हज़ार काफ़ी मददगार होगा, क्योंकि प्रैक्टिकल के अंदर भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और आप एक community health center में, सॉरी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर हो तो कम्युनिटी के बारे में आपको पता नहीं है तो फिर क्या पता है। ठीक है, जो हेल्थ स्ट्रक्चर है उनके बारे में आपको पता नहीं है तो फिर आपको क्या पता है। केवल एग्जाम पास करने के लिए ही ये नहीं पढ़ना है आपको, ये लाइफ टाइम लाइफ लॉन्ग आपको याद रहे, इस तरीके से आपको इनको पढ़ना है और याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एस्टैब्लिशिंग क्राइटेरिया के बाद हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसकी स्टाफिंग पैटर्न की। <clears throat> बात करते हैं इसकी स्टाफिंग पैटर्न की, तो स्टाफिंग पैटर्न में आपको बताना चाहूँगा, ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होना है आपको। देखो स्टाफिंग पैटर्न ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं कर नहीं होना है आपको। स्टाफिंग पैटर्न हमने सब सेंटर के अंदर पढ़ा, PHC के अंदर पढ़ा, सब सेंटर के अंदर पढ़ा, PHC के अंदर पढ़ा, अब अपन CHC के अंदर पढ़ रहे हैं। सब सेंटर के अंदर हमने पढ़ा था कि तीन स्टाफ होते हैं। PHC के अंदर हमने पढ़ा था कि तेरह का स्टाफ होता है और चौदह का स्टाफ होता है। तो दो टाइप के हमने पढ़ी थी यहाँ पर। सब सेंटर पढ़ा था दो टाइप का, A type sub centre, B type sub centre, जिसमें एक में तीन स्टाफ थे, दूसरे में चार स्टाफ थे। उसके अलावा PHC भी दो टाइप की पढ़ी थी, ए और बी, और ए और बी दोनों में अपने स्टाफ देखे थे कि एक में तो तेरह था और दूसरे में चौदह था। उसके अलावा डिजायरेबल और असेंशियल, केवल असेंशियल की बात कर रहा हूँ, डिजायरेबल वो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ऐड होते हैं। ठीक है, वहीं पर आज हम CHC की बात करेंगे तो यहाँ पर जो स्टाफ होगा वो अप्रोक्सीमेटली पैंतालीस छियालीस का स्टाफ होता है। यहाँ पर नॉर्मली बात करें तो पैंतालीस छियालीस यानी छियालीस का स्टाफ यहाँ पर मान के चले, छियालीस का स्टाफ होता है एक CHC के अंदर, यानी छियालीस स्टाफ, फोर्टी सिक्स स्टाफ यहाँ पर होते हैं। अब फोर्टी सिक्स के अंदर कौन कौन से स्टाफ होते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक community health centre के रिगार्डेड काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती है। यहाँ पर एक्सरे डिपार्टमेंट अलग होता है, लेबर रूम अलग होता है, सर्जिकल डिपार्टमेंट अलग होता है, गायनेकोलॉजिकल डिपार्टमेंट अलग होता है, मेडिसिन डिपार्टमेंट अलग होता है। तो यहाँ अलग है तो उनके रिगार्डेड स्टाफ भी अलग अलग होंगे, इसीलिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्टाफ रहता है और 46 यहाँ पर होते हैं। अगर यहीं पर डिजायरेबल की बात करें तो 52 के समथिंग ये हो जाते हैं। ठीक है, असेंशियल है कि 46 तो होंगे ही होंगे। अगर 46 कम पड़ते हैं, ज़रूरत है एक्स्ट्रा स्टाफ की, तो फिर यहाँ पर 52 स्टाफ रखे जाते हैं। तो याद रखना है, नॉर्मली इंट्रोडक्शन में बता रहा हूँ स्टाफिंग पैटर्न का, तीनों का मैंने बताया, तीनों टायर सिस्टम हमने पढ़ा। सब सेंटर के अंदर तीन से चार स्टाफ रहते हैं, PHC के अंदर तेरह से चौदह रहते हैं और CHC के अंदर 45 से छियालीस यानी 45 टू 46 तक स्टाफ रह सकते हैं। ठीक है, अब डिटेल से देखते हैं कि कौन सा स्टाफ कितने नंबर होते हैं, किस स्टाफ में, किस डिपार्टमेंट में कितना स्टाफ होता है। ठीक है, तो डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पर पढ़ेंगे। तो आप देख सकते हैं man power at the community health centre according to IPHS standard 2012, standard 2012 के अकॉर्डिंग ये स्टाफिंग पैटर्न है और अभी तक यही पैटर्न आपको बताया जा रहा है, यही पैटर्न आपको याद रखना है। बाकी जैसे ही कोई नया पैटर्न आता है तो आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा, अभी तक यही पैटर्न आपको याद रखना है। तो देखिए यहाँ पर जो आपके सामने दिख रहा है, आप देख पा रहे होंगे जो इंडेक्स आपके सामने दिख रही है, यहाँ पर अलग अलग से ऑप्शन दिए हुए हैं। देखो अभी तक हमने पढ़ा था कि स्टाफिंग पैटर्न था, एक तरफ तो स्टाफ था, दूसरी तरफ असेंशियल स्टाफ था और तीसरी तरफ डिजायर स्टाफ था। क्वालिफिकेशन नहीं था और रिमार्क भी नहीं था। तो क्वालिफिकेशन देखिए आप पढ़े या नहीं पढ़े कोई बात नहीं है, हटा दो इसको। रिमार्क आप पढ़े या नहीं पढ़े कोई बात नहीं, लेकिन आपको स्टाफ और असेंशियल और डिजायरेबल दोनों स्टाफ आपको याद होना चाहिए। ये तो एटलीस्ट आपको याद रहना ही चाहिए। आप क्वालिफिकेशन मत पढ़िए, ठीक है, क्वालिफिकेशन आपको नहीं पढ़ाया जाएगा, क्वालिफिकेशन ज़्यादा डिटेल से पढ़ने की भी आपको ज़रूरत नहीं है, रिमार्क पढ़ने की भी आपको डिटेल से ज़रूरत नहीं है। केवल आप स्टाफिंग पैटर्न पढ़े और स्टाफिंग पैटर्न को ही याद रखने की कोशिश करें। बाकी अगर आप चाहते हैं कि क्वालिफिकेशन भी हम पढ़े, क्वालिफिकेशन भी हमें पता चले, तो आप क्वालिफिकेशन भी पढ़ सकते हैं और रिमार्क भी पढ़ सकते हैं कि कहाँ पर किस तरीके से ये वर्कआउट करते हैं। ठीक है, तो चलते हैं, पढ़ते हैं इसके रिगार्डिंग डिटेल से। तो सबसे फर्स्ट वन हम देखिए अलग अलग डिपार्टमेंट अलग अलग यूनिट के अंदर हम पढ़ेंगे। देखिए क्योंकि अलग अलग फैसिलिटीज़ अलग अलग डिपार्टमेंट अलग अलग होते हैं यहाँ पर, तो अलग अलग डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग हम पढ़ेंगे। सबसे फर्स्ट वन हम पढ़ने हैं, सबसे फर्स्ट वन हम पढ़ रहे हैं ब्लॉक पब्लिक हेल्थ यूनिट के अंदर। किसके अंदर? ब्लॉक पब्लिक हेल्थ यूनिट के अंदर। और इसके अंदर फर्स्ट स्टाफ होता है ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर। कौन होता है? ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर या फिर मेडिकल सुपरिटेंडेंट, जो कि कितने होता है, कितना होता है, एक ही होता है। जो कि कितना होता है, एक ही होता है और डिजायरेबल नहीं होता है, केवल असेंशियल स्टाफ होता है और वो भी एक ही होता है। कौन होता है? ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर या मेडिकल सुपरिटेंडेंट। याद रहे ठीक है, याद रहे। और ये सुपर मोस्ट स्पेशलिस्ट होता है, सुपर मोस्ट स्पेशलिस्ट होता है CHC के अंडर, ठीक है, याद रखिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट स्टाफ की बात करते हैं, अपन ब्लॉक यूनिट की बात कर रहे थे, ठीक है। आगे बात करते हैं तो आगे बात करते हैं नेक्स्ट स्टाफ की, तो इसी के अंदर नेक्स्ट स्टाफ होता है, इसी के अंदर नेक्स्ट स्टाफ होता है public health specialist. Public health specialist जो भी कितने होते हैं, सिंगल होता है, केवल असेंशियल स्टाफ होता है, डिजायरेबल स्टाफ नहीं होता है, डिजायरेबल स्टाफ यहाँ पर नहीं होता है, केवल असेंशियल स्टाफ होता है। पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट कौन होता है? पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट होता है। पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट कितना होता है सर? एक ही होता है और केवल असेंशियल होता है, डिजायरेबल स्टाफ यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है, याद रखें। उसके अलावा नेक्स्ट स्टाफ की बात करें तो पब्लिक हेल्थ नर्स यहाँ पर होता है, पीएचएन होती है, ठीक है, पब्लिक हेल्थ नर्स यहाँ पर होती है, पीएचएन होती है, और वो कितनी होती हैं सर? एक तो असेंशियल होती है और एक डिजायरेबल होती है, तो दो होती है लेकिन असेंशियल एक ही होती है, रिक्वायरमेंट एक की है तो एक ही रहेगी। अगर ज़्यादा रिक्वायरमेंट आ रही, जैसे कोई एंडेमिक कंडीशन आ गई, एपिडेमिक कंडीशन आ गई, जैसे कि कोविड नाइन्टीन चला, तो उसके अंदर अंदर जो स्टाफिंग पैटर्न है वो बढ़ जाता है, क्योंकि रिक्वायरमेंट बढ़ती है तो फिर डिजायरेबल स्टाफ को यूटिलाइज किया जाता है। तो एक तो यहाँ पर असेंशियल होती है और दूसरी क्या होती है, डिजायरेबल होती है, यानी एक तो असेंशियल और एक ही डिजायरेबल स्टाफ यहाँ पर होती है। I think यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट डिपार्टमेंट की, स्पेशलिस्ट सर्विसेज। अब स्पेशलिस्ट सर्विसेज के अंदर स्टाफ कितना होता है, देखिए स्पेशलिस्ट सर्विसेज के अंदर सबसे फर्स्ट वन जनरल सर्जन, और जनरल सर्जन कितना होता है, एक होता है, यहाँ पर भी डिजायरेबल स्टाफ नहीं होता है। फिजिशियन की बात करें तो फिजिशियन भी एक होता है, यहाँ पर भी डिजायरेबल स्टाफ नहीं होता है। ऑब्स्टेट्रिकल और गायनेकोलॉजिक, ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिकल या गायनेकोलॉजिस्ट जो होता है वो भी सिंगल होता है, डिजायरेबल नहीं होता है। उसके अलावा पीडियाट्रिशियन जो होता है वो भी सिंगल होता है, एक ही होता है, डिजायरेबल नहीं होता है। उसके अलावा एनेस्थेटिस्ट जो भी एक होता है, डिजायरेबल नहीं होता है। यानी जो अभी तक हमने देखे स्पेशलिस्ट सर्विसेज के अंदर, इनमें केवल असेंशियल स्टाफ होता है, डिजायरेबल स्टाफ नहीं होता है। यानी जनरल सर्जन होता है एक, फिजिशियन होता है, ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट होता है एक, पीडियाट्रिशियन होता है एक, और एनेस्थेटिस्ट होता है एक। डिजायरेबल स्टाफ यहाँ पर नहीं होता है। I think यहाँ तक जो दो डिपार्टमेंट हमने पढ़े हैं वो आपको याद हो गए होंगे। पहला डिपार्टमेंट हमने पढ़ा था, पहला डिपार्टमेंट हमने पढ़ा था ब्लॉक पब्लिक हेल्थ यूनिट, और सेकंड डिपार्टमेंट हमने पढ़ा था, सेकंड डिपार्टमेंट हमने पढ़ा है स्पेशलिस्ट सर्विसेज। इसके अंदर हमने जो स्टाफ पढ़े हैं केवल असेंशियल स्टाफ होते हैं, डिजायरेबल स्टाफ यहाँ पर नहीं होते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट डिपार्टमेंट की अपन बात करते हैं। नेक्स्ट डिपार्टमेंट यहाँ पर है, देखिए नेक्स्ट डिपार्टमेंट कौन सा है आप देख सकते हैं, general duty officer. General duty officer ये डिपार्टमेंट है। इसके अंदर आप देखिए तो इसके अंदर आप देखें तो general sorry dental surgeon, कौन? डेंटल सर्जन जो भी कितना होता है, एक होता है, केवल असेंशियल होता है, केवल एक होता है, वो भी असेंशियल होता है, यहाँ पर भी डिजायरेबल नहीं होता है। उसके बाद करें general duty medical officer, general duty medical officer जो कितने होते हैं, दो होते हैं, यहाँ पर डिजायरेबल नहीं होता है, जो कि एमबीबीएस लेवल के होते हैं। उसके बाद मेडिकल ऑफिसर होता है आयुष का, आयुष से मेडिकल ऑफिसर होता है जो भी एक होता है, केवल असेंशियल होता है, डिजायरेबल नहीं होता है। तो यहाँ तक भी आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं अपन, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट बात करते हैं नर्स एंड पैरामेडिकल्स, नर्स और पैरामेडिकल्स, ठीक है, ये डिपार्टमेंट है नर्स और पैरामेडिकल्स। इसके अंदर देखें स्टाफ नर्स, तो स्टाफ नर्स यहाँ पर कितनी होती है, दस होती है। स्टाफ नर्स कितनी होती है, टेन होती है, डिजायरेबल नहीं होती है। फार्मासिस्ट की बात करें तो फार्मासिस्ट सिंगल होता है, एक होता है, वन होता है, यहाँ पर डिजायरेबल भी होता है एक, कितना होता है, डिजायरेबल भी होता है एक। आगे बात करें फार्मासिस्ट, आयुष का फार्मासिस्ट होता है, ये भी एक होता है, सिंगल होता है, वन होता है। लैब टेक्नीशियन की बात करें तो लैब टेक्नीशियन दो होते हैं, डिजायरेबल नहीं होते हैं, फार्मासिस्ट भी नहीं होता है यहाँ पर दो, ठीक है। केवल जो जनरल फार्मासिस्ट होता है वो डिजायरेबल भी होता है और एसेंशियल भी होता है, लेकिन आयुष का तो सिंगल होता है, केवल एसेंशियल होता है। लैब टेक्नीशियन दो होते हैं, डिजायरेबल नहीं होता है। उसके अलावा रेडियोग्राफर, रेडियोग्राफर भी यहाँ पर एक होता है जो एक्सरा डिपार्टमेंट संभालता है, एक ही होता है, यहाँ पर भी डिजायरेबल नहीं होता है। उसके अलावा डाइटिशियन, डाइटिशियन यहाँ पर असेंशियल नहीं होता है, डिजायरेबल जब जरूरत पड़ती है तब ही इसको बुलाया जाता है, यानी केवल डिजायरेबल स्टाफ होता है डाइटिशियन, ठीक है। डाइटिशियन केवल डिजायरेबल स्टाफ होता है, एसेंशियल स्टाफ नहीं होता है, याद रखना है, भूलना नहीं है। उसके अलावा आगे देखें तो ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट होता है, एक ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट होता है, एक डिजायरेबल नहीं होता है, केवल असेंशियल होता है। उसके बाद आगे देखें तो डेंटल असिस्टेंट होता है एक, इसके अंदर भी डिजायरेबल नहीं होता है। आगे देखें तो कोल्ड चेन या वैक्सीन लॉजिस्टिक असिस्टेंट, ठीक है, कोल्ड चेन असिस्टेंट या वैक्सीन लॉजिस्टिक असिस्टेंट होता है, असेंशियल स्टाफ होता है, केवल एक, डिजायरेबल नहीं होता है। और I think यहाँ तक जो अभी तक अपने स्टाफिंग पैटर्न पढ़ा है वो आपको समझ आ गया होगा, आपको समझ आ गया होगा। आगे देखिए कुछ स्टाफिंग पैटर्न और हैं, उनको भी अपन देखते हैं। ओटी टेक्नीशियन देखिए यहाँ पर, OT technician, just a minute, OT technician आप देखिए यहाँ पर तो वो होता है असेंशियल स्टाफ होता है, केवल एक, डिजायरेबल नहीं होता है। मल्टी रिहेबिलिटेशन या कम्युनिटी बेस्ड रिहेबिलिटेशन वर्कर, ये एक तो असेंशियल होता है और एक ही डिजायरेबल होता है, यानी एक एक दोनों ही होते हैं, असिस्टेंट असेंशियल और डिजायरेबल दोनों ही, रिहेबिलिटेशन वर्कर, ठीक है। उसके अलावा काउंसलर, काउंसलर केवल असेंशियल होता है, डिजायरेबल नहीं होता है। काउंसलर केवल असेंशियल होता है, डिजायरेबल नहीं होता है। तो यहाँ तक भी आपको समझ आ गया होगा। देखिए फ्रेंड्स, आप सबसे मैं फर्स्ट क्लास जब आपने ली थी, first class B P C H, B P C C H N के रिगार्डिंग यानी ब्रिज कोर्स, सी एच ओ के ब्रिज कोर्स के रिगार्डिंग जब स्टार्ट कर किया था हमने सेशन, तो फर्स्ट सेशन के अंदर ही आपसे कहा था कि नोटबुक आप साथ में रखें, क्योंकि काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, काफ़ी कुछ बातें होती हैं जो कि मैं केवल वीडियो में वर्बली बताता हूँ। हालांकि आपका थ्योरेटिकल सब्जेक्टिव पेपर है तो ऑलमोस्ट जितना टॉपिक होता है वो सारा मैं आपको वीडियो के अंदर अवेलेबल करवाता हूँ, लेकिन कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं जो कि मैं वर्बली बोल भी देता हूँ, जो कि मुझे याद आ जाते हैं एकदम से, तो मैं उनको वर्बली बोल देता हूँ। तो आप नोटबुक साथ रखें और नोटबुक साथ रखे ही इनको पढ़ें, ताकि काफ़ी सारी चीज़ें ऐसे आप वर्बली नोट भी कर सकते हैं, जो कि आपको आगे हेल्पफुल रहेगी। बाकी वीडियोज़ हैं आपके पास अवेलेबल हैं, जब आपकी मर्जी पड़ती है तब आप इनको देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। ठीक है, आगे चले नेक्स्ट डिपार्टमेंट की। तो नेक्स्ट डिपार्टमेंट है यहाँ पर, नेक्स्ट डिपार्टमेंट है एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ। एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ इसके अंदर रजिस्ट्रेशन क्लर्क दो होते हैं, केवल असेंशियल होते हैं, डिजायरेबल नहीं होते हैं। उसके अलावा स्टेटिस, स्टेट, क्या है, स्टेस, स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट या डाटा एंट्री ऑपरेटर है जो कि दो होते हैं, डिजायरेबल नहीं होते हैं। ठीक है, उसके अलावा अकाउंटेंट या अकाउंट असिस्टेंट जो कि सिंगल होता है, एक होता है, डिजायरेबल नहीं होता है। अब काफ़ी सारों के माइंड में अलग ही दौड़ रहा होगा, सर सिंगल मत बोलिए, हमारा माइंड कहीं और लग जाता है। सिंगल का मतलब एक होता है, यहाँ पर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाए। ठीक है, यहाँ पर आगे देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट है जो भी एक होता है, डिजायरेबल नहीं होता, केवल असेंशियल होता है। तो यहाँ तक भी आपको समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट डिपार्टमेंट की बात करते हैं, group D staff. Group D staff की अपन बात करते हैं और ग्रुप डी स्टाफ के अंदर क्या क्या स्टाफ होता है देखिए। एक होता है ड्रेसर जो कि असेंशियल होता है, डिजायरेबल नहीं होता है। उसके अलावा वार्ड बॉय पांच होते हैं जो कि केवल असेंशियल होते हैं, डिजायरेबल नहीं होते हैं। ड्राइवर हैं जो कि एक होता है, वो भी वॉलंटरी, ठीक है। उसके अलावा तीन डिजायरेबल होते हैं, जब जरूरत पड़ती है तब बुला लेते हैं। उसके अलावा आप देखें ये सारा स्टाफ हमने देखा, यानी टोटल जो असेंशियल स्टाफ होता है, टोटल जो असेंशियल स्टाफ होता है, असेंशियल स्टाफ होता है वो कितना होता है 46, और डिजायरेबल कितना होता है 52। सर दोनों मिला के तो बहुत सारे हो गए, तो दोनों नहीं मिलाना है। अभी तक हमने यही पढ़ा है कि असेंशियल जितने होते हैं उसके अलावा जितने पैसे जितने एक्स्ट्रा में ऐड होते हैं वो प्लस हो जाते हैं। तो कितना हुआ, बावन हुआ कि नहीं हुआ, यानी छः स्टाफ है जो कि एक्स्ट्रा में डिजायरेबल स्टाफ रखे जाते हैं, उनको जब रिक्वायरमेंट होती है तब बुलाया जाता है और उनसे अपनी सर्विसेज ली जाती है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स अभी तक जितने भी अपन ने स्टाफिंग पैटर्न देखे, सब सेंटर से लेकर आज CHC तक हमने स्टाफिंग पैटर्न देखे, उम्मीद है वो सारे आपको याद हो गए होंगे और उम्मीद है आपको समझ आए होंगे।
क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट तो ऐसे होते हैं कि इन बड़ी बड़ी टेबल्स को देखकर बड़े बड़े स्टाफ को देखकर ही डर जाते हैं। तो डरना नहीं है फ्रेंड्स, आपको थोड़ा सा समझते हुए इनको याद रखना है, बाकी ऐसा कुछ भी इनके अंदर नहीं है। तो CHC का स्टाफ हमने देखा और ऑलमोस्ट आई थिंक जो CHC का स्टाफ है आपको समझ आ गया होगा और आपको याद रहेगा तीनों के स्टाफ। सब सेंटर के अंदर स्टाफ कितना सर से तीन से चार स्टाफ वहाँ पर होते हैं। उसके अलावा PHC के अंदर सर कितना सर तेरह से चौदह स्टाफ वहाँ पर होते हैं। उसके अलावा सर CHC के अंदर कितना, इसमें तो बहुत सारा होता है, क्या क्या याद रखेंगे, तो इसके अंदर 46 तो असेंशियल होते हैं और 52 डिजायरेबल होते हैं, यानी 6 और ऐड हो जाते हैं, इसलिए कहते हैं डिजायरेबल। ठीक है, तो 56 और प्लस सिक्स स्टाफ यहाँ पर होता है community health center के रिगार्डिंग। और आई थिंक यहाँ तक अभी तक हमने जो भी पढ़ा है हेल्थ सिस्टम के regarding, PHC, CHC, health and wellness centre के रिगार्डेड, वो सारे सेशन आपने लिए होंगे और सारा कुछ आपको समझ में आया होगा। और अब हम बात करने जा रहे हैं कि एक community health center यानी CHC क्या-क्या सर्विसेज अवेलेबल करवाता है। अब देखिए कुछ सर्विसेज हैं जो कि ऑलरेडी हमने पढ़ ली है, कुछ सर्विसेज हमने सब सेंटर के अंदर पढ़ ली हैं, कुछ सर्विसेज हमने PHC के अंदर पढ़ ली हैं। तो उन सर्विसेज को हम यहाँ पर नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पर केवल मैं आपको वो सर्विसेज पढ़ाऊंगा, वो सर्विसेज बताऊंगा जो हमने अभी तक नहीं पढ़ी हैं, जो कि एक CHC पर एक्स्ट्रा होती हैं, यानी एक CHC पर एक्स्ट्रा जो सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है, एडिशनली जो भी सर्विसेज है वो अपन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बाकी सर्विसेज हमने बाकी सर्विसेज हमने ले ली है ऑलरेडी PHC और सब सेंटर के अंदर, जो PHC और सब सेंटर के अंदर जो भी सर्विसेज थी, उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। और उम्मीद है वो सर्विसेज अगर CHC के अंदर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है तो वो सर्विसेज आप यहाँ पर ऐड करके लिख सकते हो। ठीक है, तो यहाँ तक की जो भी सर्विसेज आपको बताई वो आपको समझ आई होगी। CHC के CHC के अंदर केवल हम एडिशनली जो भी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं वो सर्विसेज हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आगे भी इसी तरीके से अपडेट आपको मिलते रहे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और CHC की सब सर्विसेज के बारे में हम पढ़ते हैं। तो ऑलमोस्ट जो जो सर्विसेज हैं हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जो एक्स्ट्रा में वो पढ़ रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है फ्रेंड कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया और आपने क्या कर दिया, केवल जो सर्विसेज में यहाँ CHC के अंदर बता रहा हूँ, केवल जो सर्विसेज में आपको यहाँ CHC के अंदर बता रहा हूँ वो सर्विसेज आप लिखकर आ गए और आप एक्सपेक्ट करते हैं इतना कि एग्जामिनर आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, एग्जामिनर आपको फुल मार्क्स देगा। तो इतना एक्सपेक्ट इतना एक्सेप्ट ना करे, इतना एक्सपेक्ट ना करे, क्योंकि जो सर्विसेज यहां पर मैं नहीं बता रहा उसका मीन्स वो है नहीं क्या, वो है, उनको अपन ने पहले पढ़ लिया है, इसलिए बार बार एक ही चीज को बार बार नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, तो सर्विसेज आपको पूरी ही लिखनी है वहां पर जब एग्जाम फाइनली एग्जाम होगा। बाकी जो भी होगा, अपन प्रैक्टिस सेट करेंगे तो उनके अंदर सब कुछ आपको पता चल जाएगा किस तरीके से कहाँ पर क्या लिखना है। ठीक है, चलते हैं। फर्स्ट वन सर्विसेज होती हैं एक community health center की। एक CHC के अंदर जो फर्स्ट सर्विस होती है वो होती है आउट पेशेंट और इन पेशेंट, दोनों सर्विसेज यहाँ पर अवेलेबल होती है। इन पेशेंट डिपार्टमेंट अलग होता है और आउट पेशेंट डिपार्टमेंट अलग होता है। यानी कह सकते हैं ओपीडी और आईपीडी, ओपीडी और आईपीडी दोनों सर्विसेज यहाँ पर अवेलेबल होती हैं। कौन कौन सी? ओपीडी और आईपीडी। ओपीडी में पेशेंट आते हैं, दिखाकर ट्रीटमेंट लेते हैं और चले जाते हैं। आईपीडी में पेशेंट को एडमिट किया जाता है जब तक उसकी कंडीशन सही नहीं हो जाती है। तो ये दोनों सर्विसेज एक CHC प्रोवाइड करती हैं। उसके अंदर क्या-क्या सर्विसेज, किस किस डिपार्टमेंट में सर्विसेज होती हैं देखिए। जनरल मेडिसिन के अंदर ओपीडी आउट, ओपीडी और आईपीडी यानी इनपेशेंट डिपार्टमेंट और आउट पेशेंट डिपार्टमेंट दोनों ही होते हैं। उसके अलावा सर्जरी, उसके अलावा ऑब्स्टेट्रिक और गायनेकोलॉजिक, उसके अलावा paediatrics, dental and AYUSH service, ये सारी ओपीडी और आईपीडी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है। उसके अलावा आई स्पेशलिटी, ठीक है, आई स्पेशलिस्ट सर्विसेज भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं, जो कि वन आई स्पेशलिस्ट सर्विसेज जो कि पांच CHC को कंट्रोल करता है। यानी कह सकते हैं कि पांच CHC जो होती हैं, पांच community health center होते हैं, वहां पर एक आई स्पेशलिस्ट होता है, वही डे बाय डे पांचों CHC के अंदर विजिट करता है और ओपीडी और आईपीडी डिपार्टमेंट को संभालता है। ठीक है, ध्यान रहे ये पॉइंट याद रखने का। उसके अलावा दो पॉइंट मेंशन करके यहाँ लिखे हुए हैं, care of routine and emergency case in surgery. ठीक है, क्या क्या रूटीन केयर और इमरजेंसी सर्जरी के रूप में भी एक CHC फंक्शन करती है, सर्विसेज प्रोवाइड करती है। उसके अलावा केयर रूटीन और इमरजेंसी इन मेडिसिन, यानी मेडिसिन और सर्जरी दोनों ही सर्विसेज एक CHC, एक community health center प्रोवाइड करता है। I think ये सर्विस आपको कंप्लीटली समझ आ गई होगी, थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करें, आपको हर पॉइंट हर बातें समझ में आएगी। आगे देखिए अपन नेक्स्ट सर्विसेज, नेक्स्ट सर्विसेज हैं मैटरनल सर्विसेज, और मैटरनल सर्विसेज के रिगार्डेड हमने काफ़ी डिटेल से डिस्कस कर लिया है सब सेंटर और PHC के रिगार्डेड। उसके अंदर हमने प्रीनेटल, इंट्रानेटल और पोस्टनेटल के रिगार्डेड इंपॉर्टेंट सर्विसेज के बारे में देखा। यहाँ पर केवल जो एक्स्ट्रा में एडिशनली सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है उनके बारे में देखेंगे, बाकी इसके अंदर भी प्रीनेटल, इंट्रानेटल और पोस्टनेटल तीनों ही सर्विसेज आएगी। कौन कौन सी? प्रीनेटल भी आएगी, इंट्रानेटल भी आएगी और पोस्टनेटल सर्विसेज भी आएगी। उनको यहाँ पर हम मेंशन नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी पढ़ लिया है, तो आप इनको भी वहां से पढ़े, लेकिन वो सर्विसेज भी यहाँ पर आएगी। ठीक है, उसके अलावा एडिशनली जो सर्विसेज ऐड होती हैं एक community health center के अंदर, वो अपन यहाँ पर देखते हैं। देखिए, in additional services at PHC 24 आवर डिलीवरी सर्विसेज यहाँ पर होती हैं। CHC के अंदर 24 आवर डिलीवरी सर्विसेज होती हैं, लेकिन PHC और सब सेंटर के अंदर ऐसा नहीं होता है। तो ये स्पेशल सर्विसेज होती है एक CHC की। उसके अलावा नॉर्मल और असिस्टेड डिलीवरी यहाँ पर होती हैं, ये भी इसके अंदर इंक्लूड है ना कि 24 घंटे 24 आवर delivery services including normal हो या असिस्टेड डिलीवरी हो, कोई सी भी डिलीवरी सर्विसेज हो CHC प्रोवाइड करवाती है। उसके अलावा मैनेजिंग लेबर यूजिंग पार्टोग्राफ, ये सर्विसेज तो PHC भी देता है। उसके अलावा all referred case of complication in pregnancy, labour, postnatal period must be adequately treated, यानी सारे केसेस जितने भी कॉम्प्लिकेटेड केसेस जो कि रेफर्ड होकर आते हैं, रेफर्ड कहाँ से सर? सब सेंटर से रेफर्ड होकर आए हुए केस यहाँ पर मैनेज किए जाते हैं। PHC से रेफर्ड हुए केस, क्योंकि PHC पे हमने पढ़ा था कि केस मैनेज नहीं हो रहा है तो उसको स्टेबल करो और रेफर्ड कर दो, उसको स्टेबल करो, स्टेबल करो और रेफर कर दो। तो वहां से जो रेफर किए हुए केसेज आएंगे, जो कॉम्प्लिकेटेड केसेज आएंगे प्रेगनेंसी के दौरान या फिर लेबर का या फिर पोस्ट नेटल पीरियड का, उन सबको यहाँ पर अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाता है, मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है, केयर प्रोवाइड की जाती है CHC community health centre के रिगार्डिंग। उसके अलावा minimum 48 hour stay after delivery, ये सर्विसेज भी यहाँ प्रोवाइड की जाती है और यही सर्विसेज PHC के अंदर भी हमने पढ़ी थी। उसके अलावा three to seven day stay, three to seven day stay post delivery for managing complication, यानी 3 से 7 दिन तक भी आफ्टर डिलीवरी मदर को और बेबी को रखा जा सकता है यहाँ पर, कहाँ पर? CHC पर। कोई कॉम्प्लिकेशन हो उनको मैनेज करने के लिए। अगर कोई कॉम्प्लिकेटेड ऐसा केस है तो उसको सात, 3 से 7 दिन तक भी CHC के अंदर रखा जाता है मैनेज करने के लिए कि उसके कॉम्प्लिकेशन नहीं हो और कॉम्प्लिकेशन हो तो वो टाइम टू टाइम मैनेज हो जाए। ठीक है, तो ये सर्विसेज भी स्पेशल सर्विस है जो कि एक CHC के अंदर ही प्रोवाइड की जाती है। उसके अलावा proficiency in identification and management to all complication including PPH, eclampsia, sepsis etcetera, यानी डिलीवरी के दौरान और डिलीवरी के बाद, यानी प्रीनेटल हो, इंट्रानेटल हो या पोस्टनेटल हो, तीनों ही कंडीशन में कोई ऐसा इमरजेंसी कॉम्प्लिकेशन जनरेट होता है तो उसको आइडेंटिफाई किया जाता है, जल्दी से जल्दी एज सून एज पॉसिबल उसको आइडेंटिफाई किया जाता है और उसका मैनेजमेंट यहाँ पर किया जाता है। कहाँ पर, कहाँ पर किया जाता है? एक CHC के अंदर। ड्यूरिंग पीएनसी असेंशियल और emergency obstetric care including surgical intervention like caesarean CS, ठीक है, CS, caesarean section और other medical intervention and and provision of Janani Suraksha Yojana या जननी शिशु सुरक्षा योजना। यानी यहाँ पर जो दोनों स्कीम चलाई हुई हैं, जननी सुरक्षा योजना जेएसवाई और जननी शिशु सुरक्षा योजना जेएसएसवाई, इनके अंडर, इनके अंदर जो भी प्रोविजनल रखा जाता है उसको देखते हुए उनके अंडर लेडी को, प्रेग्नेंट लेडी को पूरी फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं, चाहे वो मेडिकल इंटरवेंशन हो चाहे वो सर्जिकल इंटरवेंशन हो, यानी चाहे वो मेडिकल सर्विस हो या फिर चाहे वो सर्जिकल सर्विस हो, मदर और उसके बेबी को पूरी फैसिलिटीज यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है अंडर दोनों स्कीम। दोनों स्कीम कौन सी? जे एस वाई और जे एस एस के, ठीक है, जे एस एस वाई और जे एस एस वाई, ठीक है। यहाँ पर जे एस एस के भी है, जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम, ठीक है, तो ये भी है। तो इन दोनों के अंडर जो भी फैसिलिटीज होती है वो प्रोवाइड की जाती है इन दोनों को प्रोविजन मानते हुए, ठीक है। I think यहाँ तक की जो सर्विसेज है मैटरनल सर्विस वो आपको समझ में आ गई होगी। रिमेनिंग सर्विसेज हमने प्रीवियसली लेक्चर के अंदर पढ़ लिया है, तो रिमेनिंग पॉइंट आप वहाँ से पढ़े और वहाँ से इनको कंप्लीट करें। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सर्विस की अपन बात करते हैं, न्यूबॉर्न और हेल्थ, चाइल्ड हेल्थ। न्यूबॉर्न और चाइल्ड हेल्थ, यानी ये सर्विसेज भी CHC प्रोवाइड करती है। क्या ये सर्विसेज भी PHC ने प्रोवाइड की थी कि नहीं की थी? सर वहां भी की थी और सब सेंटर के अंदर भी हमने इसके रिगार्डिंग बात की थी। तो जो वहां पढ़ लिया है वो आप यहाँ ऐड जरूर करें। केवल एडिशनली जो एक CHC के अंदर ऐड होगा वो अपन पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो न्यूबॉर्न के अंदर stabilising unit is provided, stabilization provided किया जाता है कि यूनिट होती है स्टेबलाइजिंग, यानी आफ्टर डिलीवरी एक वार्ड बनाया हुआ होता है, उसके अंदर बेबी को रखा जाता है, उसके अंदर जो भी कॉम्प्लिकेशन वगैरह होते हैं उनको स्टेबलाइज किया जाता है और रूटीन और इमरजेंसी केयर प्रोवाइड की जाती है। रूटीन और इमरजेंसी केयर प्रोवाइड की जाती है सिक चिल्ड्रन को, including facility I M N C I. इसकी स्ट्रेटजीज को बेस्ट मानते हुए न्यूबॉर्न को, चाइल्ड को स्पेशल केयर प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक है। I think clear. और ये एक्स्ट्रा में एडिशनली में इसलिए यहाँ पर मेंशन किया, बाकी रिमेनिंग जानकारी, रिमेनिंग पोर्शन है, रिमेनिंग पॉइंट है वो आप प्रीवियसली लेक्चर के अंदर से देखिए और वहाँ से उनको पढ़े। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक CHC क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती हैं एक्स्ट्रा। उसके आगे अपन देखें तो फैमिली प्लानिंग सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है एक CHC। फैमिली प्लानिंग सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है एक CHC। कैसे, इसकी भी अपन ने प्रीवियसली बात कर ली है PHC और सब सेंटर के अंदर। कुछ एडिशनली पॉइंट अपन यहाँ पर ऐड करेंगे, जैसे कि full range of the family services, full range of the family planning services यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है, including IEC, information education communication के अंदर counselling, provision of the contraceptives, non scalpel vasectomy, laparoscopic sterilization services and their follow up care, safe abortion services like MTP and abortion care guideline of medical health family welfare. ठीक है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देखिए कौन कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। फुल फैमिली प्लानिंग सर्विसेज यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है। ऑलमोस्ट ये सर्विसेज हमने पहले पढ़ ली हैं, कुछ एडिशनली यहाँ पर ऐड की हैं, जैसे कि आईईसी इंफॉर्मेशन एजुकेशन कम्युनिकेशन और काउंसलिंग प्रोवाइड की जाती है। अंडर द कॉन्ट्रासेप्शन, कॉन्ट्रासेप्टिव्स, जितने भी कॉन्ट्रासेप्टिव्स हैं उनके बारे में सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। उसके अलावा जो परमानेंटली, परमानेंट कॉन्ट्रासेप्टिव्स हैं उनको एडप्ट करने वाले कपल को सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। लाइक नॉन स्केपल वैसेक्टोमी करवाई जाती है, लेप्रोस्कोमी स्टेरिलाइजेशन करवाया जाता है और सर्विसेज एंड फॉलो अप और उनके रिगार्डेड जो भी फॉलो अप होती हैं वो सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं। और आई थिंक यहाँ तक आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। यहाँ तक जो भी अभी तक हमने पढ़ा है वो आपको समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या हमने पढ़ा है। ठीक है, ये और ये सब किसकी गाइडलाइन के अंदर, abortion are guideline of guideline of ministry of health and family welfare, इनके अंदर, इनकी गाइडलाइन के अंदर फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती है एक community health center के अंडर। आई थिंक बिल्कुल क्लियरली समझ में आ गया होगा। इसके रिमेनिंग पॉइंट हैं, आप पीछे के जो लेक्चर हैं उनसे पढ़े और उनसे देखें, और आई थिंक वो आपने ऑलरेडी पढ़ रखे हैं, आपको ऑलरेडी सब कुछ याद होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सर्विस प्रोवाइड करता है community health center, एक CHC। नेक्स्ट सर्विस प्रोवाइड करता है that is national health programme, यानी implementation of national health programme. जितने भी नेशनल हेल्थ प्रोग्राम हैं उनका इंप्लीमेंटेशन करवाता है, इंप्लीमेंटेशन करता है एक community health center, एक CHC। ठीक है, अब इसके रिगार्डेड भी हमने प्रीवियसली क्लासेस के अंदर देखा है, सब सेंटर के अंदर इनके रिगार्डिंग हमने डिटेल से पढ़ा है, उसके बाद PHC के अंदर पढ़ा है, कुछ एडिशनली चीज़ें थी। अब यहाँ पर ऑलमोस्ट जो अपन ने पहले पढ़ा है वही सारी चीज़ें हैं, केवल एनलिस्ट हम देख लेते हैं कौन कौन से प्रोग्राम आपको देखने हैं प्रीवियसली क्लासेस के अंदर से, प्रीवियसली क्लासेस के अंदर जो पढ़ा है उनके अंदर। सबसे फर्स्ट वन प्रोग्राम है R N T C P, revised national tuberculosis programme, जो कि अपने प्रीवियसली क्लासेस के अंदर पढ़ लिया है, तो वहां से आप पढ़े, सेम एज PHC के अंदर हमने जो पढ़ा है। उसके अलावा N A C P, national AIDS control programme, इसके अंदर एडिशनली आपको क्या याद रखना है, इंटीग्रेटेड काउंसलिंग और टेस्टिंग सेंटर प्रोवाइड किए जाते हैं एक CHC के थ्रू, ब्लड स्टोरिंग यूनिट होती है और एसटीडी क्लिनिक भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है एक CHC के अंदर। बाकी रिमेनिंग जो PHC के अंदर हमने पढ़ा है वही सारा कुछ आपको याद रखना है, केवल एडिशनली इतना सा आपको याद रखना है कि यहाँ पर इस प्रोग्राम के अंडर इंटीग्रेटेड काउंसलिंग और टेस्टिंग सेंटर यहाँ पर अवेलेबल करवाए जाते हैं, ब्लड स्टोरेज यूनिट यहाँ पर होती हैं और एसटीडी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड जो डिजीज है उनकी क्लिनिक्स यहाँ पर अवेलेबल होती हैं community health center के अंदर। उसके अलावा नेक्स्ट प्रोग्राम की बात करें NVBDCP, national vector borne disease control programme, जो भी आपने पढ़ लिया है PHC के अंदर, और आई थिंक आपने अच्छे तरीके से पढ़ा होगा और याद हुआ होगा। आगे देखिए नेशनल लेप्रोसी एलिमिनेशन प्रोग्राम जो कि अपन ने डिटेल से आगे पढ़ लिया है। उसके बाद national programme for control blindness, ये भी हमने पढ़ा हुआ है प्रीवियसली। उसके बाद IDSP integrated disease surveillance project, ये भी हमने काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ा है। इसके अंदर कुछ पॉइंट ऐड किए हैं, उनको अपन देख लेते हैं, बाकी प्रीवियसली हमने पढ़ लिया है। देखिए क्या ऐड किया है, CSC will function as a peripheral surveillance unit. ठीक है, कौन सी surveillance unit? Peripheral surveillance unit and collate analysis and report information to the district surveillance unit and sorry on selected pandemic और एपिडेमो पेंडेमिक और प्रोन डिजीज, यानी कुछ प्रोन डिजीज के रिगार्डेड जो डिस्ट्रिक्ट सर्वाइलेंस यूनिट है वो प्रोवाइड करता है इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, रिपोर्ट और इंफॉर्मेशन, उसका एनालिसिस, वो सारा कुछ डाटाज है प्रोवाइड करता है इंटीग्रेटेड डिजीज सर्वाइलेंस प्रोजेक्ट। ठीक है, आई थिंक समझ में आ गया होगा, नहीं समझ आया तो एक बार फिर से इन पैराग्राफ को पढ़िए, आई थिंक बिल्कुल क्लियरली आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट अपन बात करें नेक्स्ट प्रोग्राम की, N P P C D, national programme of sorry national programme for prevention and control of deafness, जो भी हमने पढ़ लिया है। उसके अलावा N M H P, national mental health programme, जो भी हमने पढ़ लिया है प्रीवियसली। उसके अलावा N P C D C S, national programme for prevention and control of cancer, diabetes, cardiovascular disease and stroke, यानी कुल मिला के कहे तो नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज। क्या नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज यानी एन सी डीज। ठीक है, उसके अलावा N H P sorry N P H C E, national programme for health care of elderly, elderly के अंदर जो भी जियाट्रिक क्लिनिक्स वगैरह होती हैं वो यहाँ पर फैसिलिटीज़ एक्स्ट्रा में आपको याद रखना है। ये एड यहाँ पर करना है आपको कि CHC के अंदर जियाट्रिक क्लिनिक्स होती हैं जो कि एक वीक के अंदर दो दिन तक चलती हैं। ठीक है, ट्वाइस अ वीक, एक वीक के अंदर दो दिन ये चलती हैं। ठीक है, जियाट्रिक जो भी एल्डरली पर्सन के अंदर स्पेशल क्लिनिक्स सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं वो CHC के अंदर जियाट्रिक क्लिनिक्स प्रोवाइड की जाती हैं ट्वाइस अ डे, एक वीक के अंदर, एक वीक के अंदर कितने दिन, दो दिन। ठीक है, याद रखें ये स्पेशल है तो ये याद रखें, ये स्पेशल है, स्टार बना दिया है मैंने। ठीक है, याद रखें, बाकी प्रीवियसली हमने पढ़ लिया है। उसके अलावा आगे देखिए physical medicine and rehabilitator rehabilitation service, ये भी प्रीवियसली देखिए। उसके अलावा नेशनल टोबैको कंट्रोल प्रोग्राम, ये भी सर्विसेज प्रोवाइड करता है CHC. और नेक्स्ट देखिए national iodine deficiency disease control programme, और ये भी हमने प्रीवियसली क्लासेस के अंदर देख लिए। तो ये जो जितने भी नेशनल लेवल के प्रोग्राम्स हैं उन सबका इम्प्लीमेंट करता है एक CHC. और CHC के अंदर जो भी एडिशनली है वो अपन ने पढ़ लिया है, बाकी रिमेनिंग पोर्शन हमने PHC और सब सेंटर के अंदर पढ़ा है, तो वहाँ से आप उनको पढ़े। उसके अलावा क्या सर्विसेज प्रोवाइड करता है नेशनल प्रोग्राम के अलावा? स्कूल हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करता है। क्या प्रोवाइड करता है? स्कूल हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड किया जाता है, और ये अपन ने पढ़ रखा है सब सेंटर के अंदर भी और PHC के अंदर भी हमने इनके बारे में डिटेल से पढ़ा हुआ है, तो इनका जो भी मटेरियल है आप वहाँ से पढ़ें, ठीक है, बार बार इन चीज़ को नहीं पढ़ेंगे। उसके अलावा हमने पढ़ा है एडोलसेंट हेल्थ केयर, ये भी हमने सब सेंटर और PHC दोनों में ही पढ़ी है, तो ये भी वहाँ पर आप इजीली अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। उसके अलावा ब्लड स्टोरिंग फैसिलिटी, हाँ ये नहीं है, ये सब सेंटर या PHC के अंदर नहीं होती है, केवल CHC के अंदर ब्लड स्टोरिंग फैसिलिटीज़ होती है। ब्लड एक तरीके से ब्लड बैंक का काम करती हैं, ब्लड बैंक यहाँ पर बोल सकते हैं अपन, ठीक है। तो ब्लड स्टोरिंग फैसिलिटीज़ केवल CHC के अंदर प्रोवाइड की जाती हैं, तो ये आपको याद रखें। इसके अंदर क्या क्या होता है आप सबको पता है, ब्लड स्टोर करके रखा जाता है इमरजेंसी कंडीशंस के लिए, जैसे कि ब्लड डोनेशन जो कैंप वगैरह ऑर्गेनाइज किए जाते हैं उनके थ्रू यूनिट वाइज यहाँ पर ब्लड स्टोरिंग किया जाता है और ब्लड का क्रॉस मैच करके ब्लड अवेलेबल करवाया जाता है। ब्लड बैंक हम यहाँ कह सकते हैं कि ब्लड बैंक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है community health center. उसके अलावा डायग्नोस्टिक सर्विसेज प्रोवाइड करता है, डायग्नोस्टिक सर्विसेज यहाँ पर प्रोवाइड करता है जो कि काफ़ी एडिशनली है, क्योंकि PHC के अंदर इतना फैसिलिटीज़ नहीं होती है, कुछ फैसिलिटी डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज़ वहाँ पर होती है, लेकिन सारी फैसिलिटीज़ वहाँ पर अवेलेबल नहीं होती हैं, जो कि CHC पर या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में अच्छी तरीके से अवेलेबल होती है। कौन कौन सी एडिशनली डायग्नोस्टिक होती हैं, डायग्नोस्टिक सर्विसेज होती हैं, तो देखिए एडिशनली इन एक्सरे क्या होता है, यहाँ पर एक्सरे डिपार्टमेंट अलग से होता है यहाँ पर, यानी स्क्रीनिंग के लिए, डायग्नोसिस के लिए स्क्रीनिंग डिपार्टमेंट यहाँ पर होता है। उसके अंदर एक्सरे डिपार्टमेंट होता है, ईसीजी होता है, ठीक है, ये इजीली अप्रोप्रिएटली अवेलेबल होती है CHC के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर अवेलेबल उनके लिए ट्रेनिंग और स्टाफिंग सब कुछ, लैब टेक्नीशियंस, ये सारे कुछ वहाँ पर अवेलेबल होते हैं, यानी डायग्नोस्टिक सर्विसेज भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं। और लास्ट पॉइंट यहाँ पर है मैटरनल डेथ रिव्यू भी यहाँ पर देखा जाता है, यानी जैसे कि लेबर के कंडीशन में लेबर ड्यूरिंग इंट्रानेटल किसी की डेथ हो डेथ हो गई, प्रेगनेंसी कंडीशन में डेथ हो गई, तो उनकी मैटरनल जो डेथ है उनका रिव्यू लिया जाता है कि किस तरीके से डेथ हुई, क्या हुई, सारा डाटा यहाँ पर कलेक्ट किया जाता है। और I think जो फैसिलिटीज़ हमने देखी CHC के रिगार्डेड वो आपको समझ आ गई होगी, और जो फैसिलिटीज़ हमने प्रीवियसली पढ़ ली है वो मैंने बता दिया है कौन सी फैसिलिटीज़ हमने पहले पढ़ ली है, तो उनको वहाँ से पढ़े। और I think community health centre के रिगार्डेड जो भी हमने पढ़ा है बिल्कुल करेक्टली आपके भेजे में घुस गया होगा, आपके दिमाग में घुस गया होगा और आपको याद रहा होगा, और आपको आगे भी ये याद रहेगा जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा, और लाइफ लॉन्ग ये याद रहेगा जब तक आपको इनकी ज़रूरत पड़ती रहेगी। लेकिन मेरा कहने का मीन्स यही है, आप इनको एक दो बार एक दो बार क्विक रिव्यू करते रहे, रिपीट करते रहे, देखते रहे, देखते रहे, रिवाइज करते रहे, ताकि इनको आप भूले नहीं हैं। क्योंकि कोई भी चीज़ एक बार माइंड में स्टोर होगी तो उनको भूलने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन उस टाइमिंग में से पहले ही आप उनको एक बार फिर से रिव्यू कर लेंगे, देख लेंगे, तो I think वो कभी आप नहीं भूलेंगे। तो आज के सेशन के अंदर जो भी हमने पढ़ा है I think आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा।
और लास्ट क्लासेस भी जो अभी तक हमने पढ़ी वो समझ में आई होंगी। जिन्होंने लास्ट क्लासेस नहीं पढ़ी हैं वो ज़रूर पढ़े, क्योंकि आपके ब्रिज कोर्स के रिगार्डेड सारी क्लासेस इंपॉर्टेंट हैं। केवल और केवल आपके लिए ही ये क्लासेस अवेलेबल की जा रही हैं, ठीक है। तो आप सबके लिए ही है ये क्लासेस, आप सबकी क्लासेस है। इनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर ले, ताकि ऐसे ही अपडेट, लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट जो क्लासेस है, डेली अप टू डेट जो क्लासेस आपको मिल रही है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उन क्लासेस को ईजिली देख सके, ईजिली G1 Education के साथ जुड़ सके। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अपन नेक्स्ट क्लास के अंदर एक नए टॉपिक को लेकर, रिमेनिंग पोर्शन को लेकर। जब तक के लिए बने रहिए G1 Education। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। आपकी क्लासेज हैं, आप जहां शेयर करना चाहें जहां शेयर कर सकते हैं, आपका प्लेटफॉर्म है, आप जहां शेयर करना चाहें जहां शेयर कर सकते हैं। इसी उम्मीद के साथ आज के सेशन को फिनिश करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर एक नए टॉपिक को लेकर, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर। जब तक के लिए पढ़ते रहे। Wish you all the best. Thank you very much.